अगर आपकी मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है तो उसको डिक्लेयर करने के लिए आपने अपने डैशबोर्ड पे आना है। यहाँ पे आके आपने सबसे पहले डेक्लेरेशन के टैब पे जाना है। उसके बाद आपने ये स्टार्ट के बटन पे आना है। नेक्स्ट आपने ये रिटर्न स्लैश स्टेटमेंट्स ओरिजिनल और यहाँ से फिर आपने ये नॉर्मल रिटर्न वाला फॉर्म लेना है। अब यहाँ से आप अपना पीरियड चूज करेंगे, जैसे 2022 चल रहा है। यहाँ से आपने डाटा का टैब लेना है और आपके सामने ओपन हो जाएगा ये वाला फॉर्म, जो कि सिंपल क्लासिक थीम में भी इसी तरह से था और ये न्यू थीम में भी सेम वही है, जस्ट इसकी लुक चेंज हुई है। अब अगर आपकी मल्टी सोर्स ऑफ इनकम है, यानी आप सैलरी भी लेते हो, business पर्सन भी हो, प्रॉपर्टी से भी इनकम भी है आपकी, आप फ्रीलांसर भी हो, तो उसके लिए आपने कुछ स्टेप्स लेने होते हैं। जैसे ये सैलरी का हेड है तो आप सैलरी में इसके बारे में डाटा इनपुट करोगे। उसके बाद अगर आपका business के बारे में है तो आप business में अपने रेवेन्यूज़ यहाँ पे डिक्लेयर करोगे। नेक्स्ट अगर आपको कुछ प्रॉपर्टी का business भी है तो आप प्रॉपर्टी के बारे में यहाँ पे बताएंगे आप कितना रेंट रिसीव करते हैं, क्या नहीं करते हैं। उसके बाद अगर आप बाद में freelancing भी करते हैं तो उसके लिए आपने ये वाला टैब लेना है। तो इनकी डिटेल हम आगे चल के देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम and welcome to another video. Multi source income tax return हर बंदा फाइल नहीं कर सकता, सर्टन कंडीशंस होती हैं। फॉर एग्जांपल एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपनी सैलरी के अलावा कोई और रिटर्न सबमिट नहीं कर सकता, because as per law एक गवर्नमेंट जॉब होल्डर कोई और business कर ही नहीं सकता, वो उसके अहल नहीं होता। तो पीछे बच जाता है प्राइवेट सैलरी बंदा, business वाले, फ्रीलांसर वगैरह। तो ये सब अगर मल्टी सोर्स इनकम हासिल करते हैं तो अब इसको वो अपनी tax return में कैसे डिक्लेयर करेंगे वो सब जानोगे आप आज इस video में। सबसे पहले ये समझना है आपने कि मल्टी सोर्स इनकम का एक्चुअली मतलब क्या होता है। तो इसको आसान लफ्जों में समझने के लिए आप ये मान लें कि एक लड़का है अहमद, जिसकी उम्र है 25 साल। वो एक business इंडिविजुअल है और उसकी एक शॉप है जिससे वो अपना business कर रहा है। ये हो गया उसका एक सोर्स ऑफ इनकम। इसी तरह से वो प्रॉपर्टी भी सेल परचेज करता है। दिन के 2 से 3 घंटे वो एक प्राइवेट स्कूल में टीचिंग भी करता है जहाँ से उसको सैलरी मिलती है, और रात को बैठ के वो freelancing भी करता है। ये बन गए उसके 3 से 4 सोर्स ऑफ इनकम। मैं यहाँ आपको सब कुछ ट्यूटोरियल की तरह करके नहीं दिखाने वाला, उसके लिए सेपरेट Videos के लिंक नीचे video के डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, आप वो सेपरेटली देख सकते हैं। मैं यहाँ आपको वो स्टेप्स बताऊंगा जो multisource tax return को डिक्लेयर करने के लिए ज़रूरी है। तो जिस अहमद लड़के की हमने मिसाल ली है उसके हिसाब से हम देख लेते हैं। जैसे ये सबसे पहले यहाँ पे सैलरी का टैब आता है तो इसी से हम कंटिन्यू करते हैं। तो मिसाल के तौर पर वो सैलरी ले रहा है तकरीबन वहाँ से हम कह देते हैं 3,50,000 लिखा, यहाँ से हमने इसको कैलकुलेट कर दिया। ये आ गई उसकी एक सोर्स ऑफ इनकम। और क्योंकि वो प्राइवेट जॉब में है तो उसके लिए तो दूसरे अलाउंसेज नहीं होंगे, सिंपल एक सैलरी ही बनती होगी उसकी। नेक्स्ट अब वो करता है प्रॉपर्टी का काम, या उसकी प्रॉपर्टी है जिसके उसको रेंट आता है। ये जो प्रॉपर्टी का हेड है, इस बंदे ने यहाँ पे कोई भी सोर्स ऑफ इनकम इसकी हो सकती है, वो रेंट रिसीव भी कर सकता है, या वो एक प्रॉपर्टी लेके उस पर आगे सेल करता होगा, उस पर कमीशन लेता होगा, जिसको आप फिर ये एडजस्टेबल टैक्सेस में जाके उसके टैक्स को एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने बाकी video में ये सब बयान किया हुआ है। तो अब हम इसकी सेकंड सोर्स ऑफ इनकम यहाँ पे डिक्लेयर करते हैं। जैसे वो रेंट रिसीव करता है किसी बिल्डिंग्स का या शॉप्स का, किसी भी चीज़ का, तो वो मिसाल के तौर पर वो इसको आ जाता है 2 लाख रुपया।
फॉर एग्जांपल हम ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, ये सभी को हम आगे जाके कि कैसे एक जगह पे कंपाइल करेंगे, फिर हम उस पर जो एडमिटेड बनाएंगे वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि separate separate income tax return का एक जगह पे कंपाइलेशन किस तरह से होती है। यही मकसद है मेरा ये वीडियो बनाने का। इसको हम करेंगे यहाँ से कैलकुलेट। ये आपको पता ही है वन फिफ्थ निकल जाता है टोटल अमाउंट का, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर पे और उसके रिपेयर वगैरह पे। ये दो इनकम सोर्स हो गए इसके। अब चलते हैं इसके तीसरे इनकम सोर्स पे, जो इसकी शॉप है जिसको ये रन कर रहा है, उससे ये साल का कितना कमाता है, जो इसका मेन business भी हो सकता है, सेकेंडरी, थर्ड, कोई भी business हो सकता है ये। तो उसमें हम यहाँ पे लिख देंगे कि उससे ये पाँच लाख रुपया महीने का कमाता है। ये हमने पाँच लाख लिखा, यहाँ पे इसको कर दिया कैलकुलेट। ये आ गई इसकी थर्ड सोर्स ऑफ इनकम। अब इसके बाद इस business के अगेंस्ट इसके जितने खर्चे हैं, जैसे एक आम business की रिटर्न फाइल होती है, ये business की सेम वैसे ही रिटर्न फाइल होगी। Salary के लिए टोटल Salary वाली रिटर्न, प्रॉपर्टी के लिए टोटल जैसे प्रॉपर्टी की फाइल होती है वैसी होगी। Business के लिए यहाँ पे उसके हम एक्सपेंसेस बताएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे समझने के लिए हम लिख देते हैं उसके इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में ही उसके ढाई लाख रुपए टोटल एक्सपेंसेस डाल देते हैं, जो उसके बने होंगे रेंट से, उसके इलेक्ट्रिसिटी से, कम्युनिकेशन, रिपेयर, मेंटेनेंस के। जब आप अपना करने बैठेंगे तो आपने ये सभी हेडिंग्स लिखनी है, इसके आगे रेलिवेंट हेड्स जितने भी हैं ये सभी आपने लिखने हैं। मैं यहाँ पे एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि मल्टी सोर्स ऑफ इनकम को आपने कैसे कैसे हेड्स में यहाँ पे एडजस्ट करना होता है। तो इसके बाद ये जब हम इसका इंसर्ट कर देंगे तो आपने करना है ये कैलकुलेट, तो इसके एक्सपेंसेस निकलाएंगे। उसके बाद आपने इसकी business की इक्विटी और लाइबिलिटी बतानी होती है, यानी इसने कितने से business स्टार्ट किया था, इसके एसेट्स क्या थे या इसकी लाइबिलिटी क्या है। तो ये हमेशा आपने बराबर करके रख, यानी आपके एसेट्स और आपकी लाइबिलिटी बैलेंस होंगी तब आपको ये रिटर्न सबमिट करने देगा। ये मेरी आप business वाली वीडियो देखिएगा, उसमें ये सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। अच्छा, इसके बाद अब चलते हैं उसके हम फोर्थ सोर्स ऑफ इनकम की तरफ, जो हो गया है उसका फ्रीलांसर का। तो ये हमने यहाँ पे फॉरन आ जाना है फॉरन सोर्सेज पे, और यहाँ पे हम लिख देते हैं कि वो freelancing से भी तकरीबन कोई छः लाख रुपए कमाता है। ये है उसके चार सोर्स ऑफ इनकम जिसको हम मल्टी सोर्स इनकम करते हैं। पहले वो Salary बताएगा, फिर अपने प्रॉपर्टी की डिटेल जो कमाता है वो बताएगा, business डिक्लेयर करेगा अपना, नीचे अपने फॉरेन इनकम बताएगा। अब इसके अलावा गांव में कहीं पे उसके agriculture ज़मीन है और उससे भी उसको इनकम आती है, तो वो ये agriculture का टैब लेगा और यहाँ पे वो भी डिक्लेयर कर देगा, जैसे है एक लाख पचास हज़ार, ये कह देते हैं हम उसको, ये उसके सालाना आते हैं, यहाँ से इसको भी कैलकुलेट कर देंगे। अब जो बात समझने वाली है ना उसको ज़रा ध्यान से सुनिएगा। आपके सोर्स ऑफ इनकम एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, कई भी किस्म के हो सकते हैं। हर एक सोर्स ऑफ इनकम की अपनी एक प्रॉपर रिटर्न होगी एक ही फाइल के अंदर। ऐसा नहीं होगा कि आप Salary के लिए अलग फाइल लोगे उसके लिए ना। अगर आपकी एक है तो उसके लिए भी आपने ये नॉर्मल रिटर्न वाला फॉर्म यूज़ करना है, अगर आपकी चार है उसके लिए भी यही प्रोसीजर ये होगा कि Salary वाले के लिए आप प्रॉपरली Salary की रिटर्न फाइल करोगे, उसके बाद आप प्रॉपर्टी पे आ जाओगे, फिर आप अपने business पे आ जाओगे और business में अपने रेवेन्यूज़ बताओगे, अपने सारे एक्सपेंसेस बताओगे, नीचे आप अपने एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को लेवल करोगे। फिर उसके बाद अगर आपकी फॉरेन इनकम भी है तो आप फॉरेन इनकम बताओगे, agriculture से है तो agriculture बताओगे।
अब ये सब लिखने के बाद जब आप अपनी इनकम डिक्लेयर कर देंगे, नेक्स्ट बारी आ जाती है इस पर जो टैक्सेस चार्ज होने हैं या इसका जो टैक्स कितना बना है हमें पे करने वाला, उसको देखने के लिए। उसके लिए आपने सिंपल चलना है ये टैक्स चार्जेबल पेमेंट्स पे और नीचे ये कंप्यूटेशन। अब ये देखें यहाँ पे अक्सर आप जब रिटर्न सिंगल फाइल करते हैं तो यहाँ पे ये इस एक या दो हेड मिलते हैं। अभी हमने क्योंकि मल्टी इंसर्ट की है सारी इनकम, तो ये मल्टीपल आ रहे हैं आपके यहाँ पे। और ये सारी इनकम जितनी भी आपने की है, salary, business, freelancing, agriculture, all of them, इस सारे ने मिलकर यहाँ पे आपका ये टोटल टैक्सेबल इनकम बनाई है पंद्रह लाख दस हज़ार। और उस पर आपका जो टैक्स बन रहा है जो आपने एफ बी आर को पे करना है वो है एक लाख सोलह हज़ार पाँच सौ। ये आपका आ गया है मेन वो admitted income tax without any withholding tax. अब नेक्स्ट स्टेज आ जाती है आपकी जब आपने अपने विदहोल्डिंग टैक्सेस बताने होते हैं, यानी Salary है टोटल, उस पर अगर आपका टैक्स कट रहा है, जैसे अगर आपकी टैक्सेबल Salary है तो टैक्स कटेगा। अगर टैक्सेबल Salary नहीं है, जैसे अभी मैंने जो बताया थी टैक्सेबल नहीं है, तो ये इसके सामने आप ज़ीरो कर दोगे क्योंकि ये Salary के लिए रेलिवेंट है ये वाला हेड। फिर इसके बाद नीचे आपके जितने विदहोल्डिंग टैक्स बनते हैं, चाहे अब वो आपके प्रॉपर्टी पे थे, आपके बैंकिंग पे थे, आपके मोटर व्हीकल पे थे, या आपके ये टेलीफोन या सेलफोन पे थे, वो सब एक एक करके आप यहाँ पे डिक्लेयर करोगे। प्रॉपर्टी का business करते हो, उस पर कमीशन वगैरह लेते हो, तो उस पर सेल परचेज पे जो आपके 235 और 236 के अगेंस्ट आपके कटते हैं टैक्सेस, जितने भी आपके आप Filer के अगेंस्ट या Non-Filer के अगेंस्ट करते हैं, तो वो भी आपने यहाँ पे इन हेड्स के सामने आपने लाजमी डिक्लेयर करना है, क्योंकि एक प्रॉपरली रिटर्न कंप्लीट करनी है आपने, but in one form, one normal form. Business में आपने जो जो कुछ किया है, जहाँ पे कमीशन पे किया है, उनके रेलिवेंट यहाँ पे जितने भी एडजस्टेबल टैक्सेस बनते हैं आप वो भी डिक्लेयर करोगे। सब कुछ डिक्लेयर करने के बाद जब आप अपने चारों सोर्स ऑफ इनकम या दो सोर्स ऑफ इनकम के यहाँ पे एडजस्टेबल टैक्सेस भी फाइनल कर लेंगे, एवरीथिंग आप फाइनल कर लोगे, तब आपने दोबारा जाना है कंप्यूटेशन पे। तो यहाँ पे जब आप देखोगे तो ये आपका एडमिटेड इनकम टैक्स जो एक लाख सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया बन रहा है, ये इनमें से आपके एडजस्टेबल टैक्सेस जो है माइनस हो जाएंगे और ये आपकी जो लाइबिलिटी है ये कम हो जाएगी, काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। तो फिर जितना भी यहाँ पे बच जाएगा उसका आपने चालान बनाना है। चालान बनाने के लिए भी उन्होंने अपडेट दे दी है। जैसे ही आपकी कैलकुलेशन फाइनल हो जाए, अब आपको पता है कि अब इसमें मजीद आपने कुछ चेंजेस नहीं करनी, देन आपने ये ऊपर जनरेट का बटन दबाना है, ये जनरेट बिल का, इसके ऊपर क्लिक करना है, ये डिटेल आपके सामने आ जाएगी और यहाँ पे भी वही एडमिटेड इनकम टैक्स होगा जो नीचे आपको नजर आ रहा होगा। सिंपल आपने यहाँ पे जनरेट बिल का बटन दबाना, आपकी पी एस आई डी बन जाएगी और यहीं से आपने अपने मोबाइल से या अपने बैंक से इसको पे कर देना है। पे करने के बाद अब आपने इसको फाइल करना होता है आपकी Wealth Statement. आप पहले Wealth Statement फाइल कर लो, आप बाद में कर लो, इसका कोई मसला नहीं है। लेकिन एडमिटेड इनकम टैक्स फाइल करने के बाद कुछ देर वेट करके फिर आपने इसको सबमिट करना है, वरना ये सबमिट नहीं होने देगा। Wealth Statement भी सिंपल, ये Wealth Statement आपकी पर्सनल होगी, ये आपके business आपके प्रॉपर्टी के लिए नहीं होगी। बस इसमें आप अपने एसेट्स डिक्लेयर करोगे, वो भी जो आपके नाम पे है। अगर आपके business के नाम पे कोई प्रॉपर्टीज़ हैं तो वो यहाँ पे लिस्ट नहीं होंगी, वो आपके business में ही लिस्ट होंगी। Wealth Statement को प्रॉपरली फाइल करने के लिए आप मेरी ये video देखें, इसका लिंक भी नीचे video के डिस्क्रिप्शन में, ये पूरा फार्मूला इसमें बयान किया हुआ है मैंने कि किस तरह से ये सब करते हैं। तो आज की video की समरी ये है कि आपने सीखा कि आप मल्टी सोर्स ऑफ इनकम किस तरह डिक्लेयर करोगे, चाहे आपके पास एक हो, दो है, तीन है, चार है, जितने भी मल्टी सोर्स ऑफ इनकम है आप सभी को डिक्लेयर करोगे, सभी की प्रॉपरली रिटर्न एक ही फाइल के अंदर बनाओगे, देन उस पर जो एडमिटेड इनकम टैक्स अगर बनता है तो उसको पे करोगे, अगर नहीं बनता है तो कोई मसला नहीं, ना पे करें उस पर। अगर रिफंडेबल निकलता है तो वो आप उसका रिफंडेबल रखें, क्योंकि इसमें अभी उन्होंने सेल भी दे दिया है नया, जिसमें वो आप पुराने ईयर के अपना जो रिफंडेबल है उसको नए साल के एडमिटेड इनकम टैक्स के साथ एडजस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट आने वाली video में मैं वो भी एक्सप्लेन करूँगा कि वो किस तरह से होना है। तो ये थी आज की video, पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली video के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।